जय Hind friends, once again you are welcome to mission airforce. तो दोस्तों इस वीडियो में आपके यहाँ पे इंडियन कोस्ट गार्ड में डोमेस्टिक ब्रांच यानी जो टेंथ पास वाले कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पे वैकेंसीज आई हुई है कुक और स्टेवर्ड के लिए। तो भाई यदि आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को कंप्लीट देखना, एलिजिबिलिटी भी यहाँ पे और सिलेक्शन प्रोसेस भी आपको यहाँ पे कंप्लीट बताया जाएगा। तो चलिए दोस्तों बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो आपकी वैकेंसीज है ये टेंथ पास कैंडिडेट्स के लिए है, यानी जो टेंथ पास जो कैंडिडेट्स हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आपका जो कोस्ट गार्ड का बैच है एक दो हज़ार इक्कीस वाले ये आपका बैच है, तो इसमें आपको यहाँ पे फॉर्म फिल करना है। तो दोस्तों इसमें फॉर्म फिल करने की जो आपकी डेट है यानी आप कब से कब तक फॉर्म फिल कर सकते हो, तो वो है आपकी 30 नवंबर से लेकर 7 दिसंबर तक। जी हाँ दोस्तों, 30 नवंबर से 7 दिसंबर तक आप इसमें 8 से 9 दिन का आपको यहाँ पे टाइम मिलेगा, तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। तो अब बात करते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो भाई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की यदि बात करें तो यहाँ पे देखिए आप, ये जो एजुकेशन आपको क्वालिफिकेशन दी गई है, तो देखिए दोस्तों tenth pass with 50% marks in aggregate from a board of education recognised by centre और गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट। तो देखिए दोस्तों सेंटर यानी सी बी एस ई और जो आपके स्टेट गवर्नमेंट है, किसी भी गवर्नमेंट से आपने टेंथ पास की हो और उसमें आपके एग्रीगेट 50 मार्क्स यहाँ पे होने चाहिए। तो यदि आपके एग्रीगेट 50 मार्क्स हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। स्पेशली यदि बात करें तो एस सी एस टी जो कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पे स्पेशली छूट भी दी गई है फाइव परसेंट की, यानी यदि आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हो और आपके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और ये जो वैकेंसी है एक बार फिर मैं बता दूं, कुक और स्टेवर्ड के लिए ये वैकेंसीज हैं। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्या है। तो यदि जॉब रिक्वायरमेंट की बात करें तो मैंने अभी आपको बताया कि कुक और स्टेवर्ड के लिए ये जो वैकेंसियाज हैं वो है, तो कुक के लिए वैकेंसी है और स्टेवर्ड के लिए वैकेंसी है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हो। इसमें आपको स्पेशली जो बात ध्यान रखनी है वो ये है कि कुक में आपको यहाँ पे वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों ही प्रकार की जो फूड सप्लीमेंट है उनको आपको यहाँ पे हैंडल करना पड़ेगा। तो भाई वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन, तो आप इस बात का विशेषकर ध्यान रखें अप्लाई करने से पहले।
अब बात करते हैं कि इसके लिए एज क्राइटेरिया क्या है, यानी एज आपकी कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों यदि आप 18 से 22 वर्ष के बीच में हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। आपका 1 अप्रैल 2021 तक 18 से 22 के बीच में उम्र होनी चाहिए। यदि आप यहाँ पे डेट में बात करो तो भाई 1 अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे से लेके 31 मार्च 2003 के बीच में आपका यहाँ पे बर्थ होना चाहिए। तो यदि इसके बीच में आपका बर्थ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो भाई वैकेंसीज की यदि बात करें तो वैकेंसीज यहाँ पे दी गई है, काफ़ी कम वैकेंसीज है, लेकिन दोस्तों एक बात ज़रूर ध्यान रखना, कम वैकेंसीज में यहाँ पे फॉर्म भी कम ही अप्लाई किए जाते हैं। तो आपको यहाँ पे यदि आप इंटरेस्टेड हो तो फॉर्म फिल ज़रूर करना है। आपकी जनरल कैटेगरी के लिए वैकेंसीज है वो ट्वेंटी है, ई डब्ल्यू एस के लिए फाइव वैकेंसीज है और जो ओ बी सी है उसके लिए फोर्टीन है, एस टी के लिए थ्री और एस सी के लिए एट वैकेंसीज है। टोटल ओवरऑल बात करें तो फिफ्टी वैकेंसीज आपकी यहाँ पे है। नेक्स्ट बात करते हैं पे एंड अलाउंसेज की यदि बात करें तो भाई जो पे और अलाउंसेज है आपका स्टार्टिंग पे आपका होगा इक्कीस हज़ार सात सौ। इक्कीस हज़ार सात सौ आपका यहाँ पे जो पे लेवल थ्री है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे पे दिया जाएगा। जो आपका पे आउट बन रहा है वो इक्कीस हज़ार सात सौ से स्टार्ट होगा और आपका यहाँ पे प्रमोशन होगा तब आपकी यहाँ पे जो forty seven thousand six hundred जो रुपीज़ है वहाँ तक आपका पे आउट यहाँ पे चला जाएगा। और स्पेशल जो पिक्यूरिटीज़ है या यानी जो पे है, पर्क्स जो है, यानी जो सुविधाएँ जो दी जाती हैं वो सभी यहाँ पे सुविधाएँ दी जाएगी जो कि एक सोल्जर को दी जाती है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताया, आपको यहाँ पे जो डेट है, एग्ज़ाम डेट है, जो फॉर्म डेट है, कब से कब तक फॉर्म फिल करना है वो आपको बताया। तो अब बात करते हैं कि हाउ टू अप्लाई, यानी फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, ऑफलाइन है या ऑनलाइन है। तो दोस्तों इसके फॉर्म ऑनलाइन यहाँ पे एक्सेप्टेड किए जाएंगे, जो कि 30 नवंबर से 7 दिसंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो ऑनलाइन। तो इसके लिए आपको यहाँ पे कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं, टेंथ की मार्कशीट है, आपकी यहाँ पे आधार कार्ड है, कुछ भी आईडी प्रूफ है, वो आपको यहाँ पे ले जाना है। और यदि एग्ज़ाम सेंटर की बात करें तो भाई एग्ज़ाम सेंटर आपके जो होंगे वो जो आपको दिए गए हैं सामने देख लीजिए। आपका नोएडा एक एग्ज़ाम सेंटर होगा, कोलकाता होगा, चेन्नई होगा, विशाखापट्टनम है, ये सभी एग्ज़ाम सेंटर्स हैं, यहाँ पे आपकी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई जाएगी। विशाखापट्टनम है आपका, मुंबई है और कोची तथा गांधीनगर, ये सभी एग्ज़ाम सेंटर्स हैं। तो इन सभी सेंटर्स पे आपको एग्ज़ाम दिया जाएगा, जो आपके नियरेस्ट पड़ेगा वहाँ पे आपको एग्ज़ाम सेंटर दिया जाएगा। तो एक बार फिर से देख लीजिए, नोएडा है, कोलकाता है, भुवनेश्वर है, चेन्नई है, विशाखापट्टनम है, मुंबई है, कोची है तथा गांधीनगर है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपकी जो selection process है वो क्या है, तो देखिए दोस्तों जो selection process है उसमें आपको फॉर्म फिल करवाए जाएंगे तथा रिटन एग्जाम होगा सबसे पहले। जी हाँ दोस्तों, selection process में आपका सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा और उसमें आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे। और यहाँ पे देख सकते हो आपको जो सिलेबस है वो भी यहाँ पे बताया गया है। जी हाँ दोस्तों, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे। The written examination will be of objective type which will generally cover subjects quantitative aptitude, यानी जो मैथ है वो आपका होगा यहाँ पे, मैथमेटिक्स होगा, नॉर्मल जनरल साइंस होगी, जनरल इंग्लिश भी यहाँ पे पूछी जाएगी, जनरल अवेयरनेस यानी कि जीके के क्वेश्चंस होंगे करंट अफेयर को इंक्लूड करते हुए, और रीजनिंग के भी यहाँ पे नॉन वर्बल और वर्बल के क्वेश्चंस होंगे, यानी कि जो सिलेबस है वो कंप्लीट यहाँ पे है। तो अब बात करते हैं कि जो रिटन एग्जाम है उसे क्वालिफाई करने के बाद आपका pft यानी कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट यहाँ पे होगा। तो pft आपका होगा जैसे ही आप एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हो। तो pft में आपको क्या करना है यहाँ पे, तो देखिए pft will be conduct for all those who qualify the written test, यानी जो रिटन टेस्ट क्वालिफाई करेंगे उन सभी को pft के लिए बुलाया जाएगा। pft में आपको 1.6 किलोमीटर की रनिंग 7 मिनट में कंप्लीट करनी है और उसके बाद जो 20 स्क्वाट्स कंप्लीट करने हैं यानी उठक बैठक जो होती है, 10 पुशअप्स यहाँ पे कंप्लीट करने हैं। तो इसके लिए कोई भी टाइमिंग नहीं है, आपको वहाँ पे टाइम दिया जाएगा जितने में भी आप कंप्लीट कर पाते हो। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे जो आपका pft है, रिटन के बाद pft क्वालिफाई करते हो, मेडिकल यहाँ पे स्टैंडर्ड चेक किए जाएंगे। मेडिकल में आपका हाइट हो गया, चेस्ट हो गया, वेट हो गया, हियरिंग यानी जो आपके सुनने की क्षमता है वो यहाँ पे चेक किया जाएगा, और आपका टैटू यहाँ पे परमानेंट टैटू नहीं होना चाहिए। तो भाई ये सभी जो बेसिक जो मेडिकल में टेस्ट होते हैं वो सभी यहाँ पे टेस्ट किए जाएंगे। भाई हाइट के लिए आप सभी को बता दूँ, सबसे ज़्यादा जो आपकी क्यूरी होती है वो हाइट को लेकर होती है। तो भाई मिनिमम हाइट शुड भी यहाँ पे 157 यानी 157 सेंटीमीटर से आप अबोव होने चाहिए, इससे कम नहीं चलेगा। तो 157 सेंटीमीटर आपकी हाइट यहाँ पे होनी चाहिए। और चेस्ट की यदि बात करें तो चेस्ट का एक्सपेंशन मांगा गया है 5 सेंटीमीटर, यानी जितनी भी आप चेस्ट है उसे फुलाने पे 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना चाहिए। तो दोस्तों ये यहाँ पे जो आपके एग्जामिनेशन है कोस्ट गार्ड, उसकी selection process हुई और इससे रिलेटेड eligibility criteria वो मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। फॉर्म फिल कब से कब तक होंगे तो भाई फॉर्म फिल भी मैंने बता दिया है, और यहाँ पे जो एडमिट कार्ड है वो भी आपको यहाँ पे बता दिया गया है कि 19 दिसंबर से 25 दिसंबर के बीच आपके एडमिट कार्ड्स यहाँ पे अपलोड कर दिए जाएंगे, आप डाउनलोड कर सकोगे। तो भाई इससे रिलेटेड यदि और भी कोई क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आस्क करना, यहाँ पे रिप्लाई आपको मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, और भाई यदि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार लाइक करके चैनल को subscribe जरूर कीजिए और वीडियो को एक कम से कम एक share जरूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।